राज्यसभा में एक बहुत ही ऐतिहासिक बिल को टेबल किया गया, जिसकी वजह से ऑपोजिशन ने पार्लियामेंट से वॉकआउट कर लिया और बहुत हंगामा हमारे पार्लियामेंट में देखने को मिला। आज हम बात करने वाले हैं UNIFORM CIVIL CODE के बारे में। हम जानेंगे कि इसका क्या मतलब होता है, इसका क्या इतिहास पूरा रहा है, हमारे यहाँ पर संविधान UNIFORM CIVIL CODE के बारे में क्या कहता है और इसको अगर इंप्लीमेंट अगर ये होगा तो इसमें क्या कुछ चैलेंजेस हमारा देश जो है वो फेस करने वाला है। Hello everyone, myself Pinky और मैं आप सभी का स्वागत करती हूं Adda247 पर। तो जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं, प्राइवेट मेंबर बिल जो है अभी वो राज्यसभा में टेबल किया गया है। प्राइवेट मेंबर बिल वो बिल होता है जहां पर मिनिस्टर्स के अलावा जो बाकी मेंबर्स होते हैं जब वो बिल को you know देते हैं तब उसको हम प्राइवेट मेंबर्स बिल बोलते हैं। अभी इसमें बहुत सारा काम होना बाकी है। अभी ये आपको पता है कोई भी बिल हमारे यहाँ पर जो होता है वो एक्ट तब बनता है जब वो दोनों हाउसेस से पास हो जाता है और प्रेसिडेंट साहब भी हमारे उसको सिग्नेचर कर देते हैं या फिर अपना एसेंट दे देते हैं, तभी वो बिल जो है वो एक्ट बनता है। आगे इसमें जो भी होता है वो हम देखेंगे। उससे पहले आज का पूरा ये जो पूरा जो मुद्दा है, क्यों इतना हंगामा इस पे हो रहा है, क्यों लोग इसको अपोज कर रहे हैं, ये समझ लेते हैं। सो, ये पूरा मुद्दा समझने से पहले आपको लॉज के बारे में कुछ समझना पड़ेगा। आपको समझना पड़ेगा कि यहां पर जो मैं लॉ की बात कर रही हूं उसमें दो तरीके के लॉज आते हैं। एक को हम बोलते हैं सिविल लॉ, दूसरा होता है क्रिमिनल लॉ। देखिए सिविल लॉ वो होते हैं या फिर सिविल लॉ में वो वाले मैटर्स आते हैं जैसे फॉर एग्जांपल आपका जो पर्सनल मैटर्स होते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मैरिजेस का कोई इशू है, आपके शादी में कोई इशू आ रहा है, डिवोर्स के जो भी केसेस होते हैं, आपके इनहेरिटेंसेस जिसको हम विरासत बोलते हैं उसके कोई केसेस है, राइट, आपका कोई अडॉप्शन वाले केसेस हैं, तो वो सारे केसेस जो है वो सिविल लॉ के अंडर क्या किए जाते हैं, सिविल लॉ के अंडर काउंट किए जाते हैं या फिर दर्ज किए जाते हैं। अगर मैं क्रिमिनल लॉज की बात करूं तो क्रिमिनल लॉज में सारे वो चीजें आती हैं, फॉर एग्जांपल मर्डर हो गया, रेप हो गया, तो ये सारी चीजें, ये सारे जो क्राइम्स होते हैं ये चार्ज किए जाते हैं क्रिमिनल लॉ के under, right, easy to understand. चलिए अब आपको सभी को पता होगा हमारे देश में जो है क्रिमिनल लॉज तो सेम है। अगर मैं किसी भी रिलीजियस कम्युनिटी की बात करूं, हमारे यहाँ पर बहुत ज्यादा डाइवर्सिटी है, बहुत ज्यादा अलग अलग रिलीजन के लोग रहते हैं, सब में क्रिमिनल लॉज सबका सेम है, बट यहां पर जो एक डिफरेंस आता है वो है सिविल लॉज में। हमारे यहां पर मैरिजेस के, डिवोर्स के, इनहेरिटेंस के, अडॉप्शन के, मतलब सिविल लॉ से सिविल लॉ में जितनी भी चीजें आती हैं वो अलग अलग लॉज हैं अलग अलग रिलीजियस कम्युनिटीज की अगर हम बात करते हैं। और यहीं पर बात आती है UNIFORM CIVIL CODE की। UNIFORM CIVIL CODE यही बेसिकली कहता है। अगर मैं थोड़ा सा आपको ब्रीफली ये समझाने की कोशिश करूं तो यूसीसी कहता है कि हमारे यहां पर एक सिविल कोड होना चाहिए, एक सिविल लॉ होना चाहिए किसी भी रिलीजियस कम्युनिटी का या फिर irrespective of any religious community. ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि क्या-क्या मैटर्स जो हैं वो हम सिविल कोड में सिविल कोड में डील करते हैं। चलिए अब आगे थोड़ा सा इसको इसका और ज्यादा पढ़ने, इसका और ज्यादा इसके बारे में पढ़ने से पहले इसका इतिहास जान लेते हैं। तो देखिए, ये जो पूरा महकमा था ये शुरू हुआ ब्रिटिशर्स के टाइम में। 1835 में ब्रिटिशर्स ने इसी चीज को लेकर एक रिपोर्ट बेसिकली वो लेकर आए, जिस रिपोर्ट में 1835 की मैं बात कर रही हूं, जिस रिपोर्ट में उन्होंने कहा कि जो इंडियन लॉज है हम उनको कॉडिफाई करते हैं, राइट। बट उन्होंने जो है, उन्होंने जो है यहां पर सिविल लॉज की बात नहीं की, या फिर आप बोल सकते हो कि जो पर्सनल लॉज है, जिनको मैं सिविल लॉज भी बोल रही हूं, हिंदूज और मुस्लिम या फिर जो भी अलग अलग कम्युनिटीज हैं, रिलीजियस कम्युनिटीज है, वहां इन्होंने 1835 में ब्रिटिशर्स ने इसकी बात नहीं की। उन, इन्होंने सिर्फ और सिर्फ कुछ क्रिमिनल लॉज की बात करी कि देखिए ये हमारे लिए समझने में मुश्किल हो रहा है, ये ब्रिटिशर्स ने अपने फायदे के लिए किया था एक्चुअली कि हमारे लिए समझने में मुश्किल हो रहा है, तो एक काम करते हैं, एक सिंगल लॉ लेके आते हैं ताकि एक सिंगल लॉ के तहत इंडियंस को जो भी है हम चार्ज कर सके। क्रिमिनल लॉ की मैं यहां पर बात कर रही हूं, तो बेसिकली सिविल लॉ में यहां पर भी कोई भी चर्चा हुई नहीं। अब हम बात करते हैं 1941 की, 1941 में अब चलते हैं, जहां पर बी एन राव कमेटी बनाई गई और उन्होंने भी अपनी रिपोर्ट जो है, ये 1941 की मैं बात कर रही हूं, इन्होंने अपनी रिपोर्ट इंडिपेंडेंस के बाद यानी उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद अपनी रिपोर्ट दी और इन्होंने भी हिंदू या फिर आप बोल सकते हो इन्होंने भी क्वालिफाई किया हिंदू लॉज को, जहां पर इन कम्युनिटीज के जितने भी बेसिकली लॉज हैं उनको क्वालिफाई करने की बात करी गई। यहां पर भी आप देख सकते हो कि बहुत सारी ऐसी कम्युनिटीज हैं जिनको छोड़ दिया गया या फिर आप बोल सकते हो जिनके बारे में बात नहीं करी गई। तो बेसिकली प्रयास जो है वो काफी टाइम से हो रहे हैं, बट हम एक UNIFORM CIVIL CODE लेके नहीं आ सके हैं अब तक। उसके बाद बात करते हैं कि जी हमारे सुप्रीम कोर्ट का क्या स्टैंड है। इसके बाद हम इंडिपेंडेंट हो चुके हैं, ये बीएन ये रिपोर्ट आप देख चुके हो। उसके बाद हम एक सुप्रीम कोर्ट का बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही ऐतिहासिक वर्डिक्ट आता है और अब मैं बात कर रही हूं 1985 की, 1985 में हम आ चुके हैं। यहां पर मैं बात कर रही हूं एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट केस, शाहबानो केस। अगर आप थोड़ा सा भी पॉलिटी से रिलेटेड है या फिर आप थोड़ा सा भी पॉलिटी में इंटरेस्टेड हैं, आप सभी ने सुना होगा शाहबानो केस के बारे में, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने पार्लियामेंट को यह बोला कि यूसीसी आप लेकर आइए, UNIFORM CIVIL CODES लेकर आइए, ताकि जितनी भी रिलीजियस कम्युनिटीज हैं उन सब का जो है सेम लॉ हो, सेम सिविल लॉ हो। ये बहुत ही ऐतिहासिक जजमेंट था, ठीक है। इसके बाद बहुत सारे प्रयास करे गए और आज हम प्रेजेंट में खड़े हैं, जो कि ये टेबल करने की कोशिश करी जा रही है या फिर पास करने की इस लॉ को कोशिश करी जा रही है। अगर मैं थोड़ा सा संविधान में जाऊं, थोड़ा सा कॉन्स्टिट्यूशनल एंगल हम इसका देखें, तो मैं एग्जैक्टली जो हमारे संविधान में इसकी परिभाषा लिखी हुई है, इसकी डेफिनेशन लिखी हुई है, वो मैं आपको बताना चाहती हूं। तो आर्टिकल 44 के तहत, आर्टिकल 44 के तहत यूसीसी को डिफाइन किया गया है हमारे संविधान में। आर्टिकल 40 आता है, आर्टिकल 40 है डीपीएसपी यानी directive principle of state policies का पार्ट, जो कि हमारे संविधान में आर्टिकल नंबर 36 से इक्यावन तक, 36 टू 51 में फॉल करते हैं। क्या कहता है डीपीएसपी या फिर क्या कहता है article 44 of DPSP? It says state shall endeavour to provide for its citizen uniform civil code throughout the territory of throughout the territory of India, right, जिसका मतलब हम ऑलरेडी जान चुके हैं। अब बात कर लेते हैं कि जो जरूरत क्या है इस चीज की। हम ऑलरेडी हम इतना डाइवर्स देश हैं, ठीक है, सब अपना अपना रिलीजन जो है अपने अपने हिसाब से मेंटेन कर रहे हैं, पर फिर एक, एक ही सिंगल लॉ लाने की, ये यूनिफॉर्मिटी लाने की जरूरत क्या पड़ी। देखिए यहां पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी के बारे में मैं आपको बताना चाहती हूं, जिन्होंने भी, इन्होंने भी यहां पर बी आर अंबेडकर की फोटो आप देख सकते हैं, इन्होंने भी जो ये यूसीसी है, आर्टिकल 44 है, इसको लाने को इसकी लाने की मंजूरी दी थी। इन्होंने, अ, बेसिकली बोला था कि ये डिजायरेबल है, ऐसा होना चाहिए। हालांकि इनके टाइम पे ये यूसीसी नहीं आ पाया था क्योंकि उसके अलग कारण है। उस टाइम पे देश को इतनी ज्यादा इसकी जरूरत नहीं थी, उस टाइम पे देश रेडी नहीं था। देखिए जब हम आजाद हुए थे हमारे पास ज्यादा इंपॉर्टेंट बड़े मुद्दे थे, हमारे इकोनॉमी से रिलेटेड बड़े मुद्दे थे, हमें अपनी इकोनॉमी को बहा-, उभारना था, तो बहुत सारे ऐसे पेंडिंग मुद्दे थे जो हम उस टाइम पे नहीं कर पाए, पर हमने उस टाइम पे डिसाइड कर लिया था कि ये हमारे देश के लिए जरूरी है और आगे आने वाले समय में हमें ये करने हैं। उसी में से एक मुद्दा है यूसीसी यानी UNIFORM CIVIL CODE। यहां पर इस लेक्चर के माध्यम से मैं आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूं कि जितने भी स्टूडेंट हैं हमारे लिए, देखिए हम, हम सभी स्टूडेंट हैं और हमारे लिए एक एनलाइटन माइंड, एक अवेकनिंग बहुत ज्यादा जरूरी होती है। मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगी बी आर अंबेडकर जी की जीवनी, बायोग्राफी आप जरूर जरूर पढ़ें। It is the best book ever, it has changed my life. मैं अपना खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस आपको बता रही हूं और आप जरूर इनकी जीवनी पढ़ें। आई एम श्योर ये it will be the best book of your life. So या वापस आते हैं आप अपने टॉपिक पर। हाँ जी, तो इसकी जरूरत क्या पड़ी? इसकी जरूरत के लिए कुछ कारण यहां पर दिए गए हैं। ज-, जैसे फॉर एग्जाम्पल आपको पता है, सबसे पहला मैं यहां पर एक, अ, पॉइंट बताना चाहती हूं, वुमेन। तो देखिए जितने भी धर्म के आधार पर हमारे यहाँ पर हमारे देश में कानून हैं या फिर बने हैं या फिर बनेंगे, उनमें जो है विमेन को कहीं ना कहीं डिस्क्रिमिनेट किया गया है। तो अगर इस तरीके का कोई कानून आ जाता है जहां पर यूनिफॉर्मिटी होगी तो हम उम्मीद डेफिनेटली कर सकते हैं कि जो महिलाओं के अगेंस्ट जो डिस्क्रिमिनेशन होता है वो कहीं ना कहीं रुकेगा या वो कहीं ना कहीं इंप्रूव होगा, वो क्वालिटी, वो समानता हम वुमेन को अपने देश की दे पाएंगे, राइट। ए, एक ये रीजन है। दूसरा ये रीजन है कि जितने भी आप बोल सकते हो वल्नरेबल ग्रुप्स हैं, विमेन एक आ गया, उसके अलावा बहुत सारी माइनॉरिटीज हैं, बहुत सारे अलग-अलग ग्रुप्स हैं, उनको भी, उनके अगेंस्ट भी जितनी भी असमानताएं होती हैं, डिस्क्रिमिनेशंस होते हैं, भेदभाव होते हैं, उनको हम कहीं ना कहीं इंप्रूव कर सकते हैं अगर हमने एक यूनिफॉर्मिटी अपने यहां पर हम लेकर आए, राइट। चलिए अब बात कर लेते हैं, ये एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है जो आप सभी को पता होना चाहिए। हमारे यहाँ पर इकलौता ऐसा स्टेट है गोवा जहां पर ये UNIFORM CIVIL CODE जो है वो ऑलरेडी लागू है, इकलौता स्टेट है, ये आप याद रखें। आपको पता है गोवा जो है वो हमने पोर्टुगल से लिया था, तो पोर्टुगीज के टाइम पर ही उन्होंने ही ये जो UNIFORM CIVIL CODE है वो लागू किया हुआ था। मैं 1867 की बात कर रही हूं, जब पोर्टुगीज से ये जो है हमने लिया था, उन्हीं के टाइम पे लागू हुआ था और गोवा ने इसको एक्सटेंड किया। गोवा अब तक इसको मानता है, तो यूसीसी गोवा में ऑलरेडी लागू है। यहां पर जितने भी रिलीजियस कम्युनिटी के लोग हैं सब पर एक ही सिविल लॉ अप्लाई होता है। अब बात कर लेते हैं कि बहुत सारे चैलेंजेस आने वाले हैं। ऐसा नहीं है कि ये बहुत स्मूथ होने वाला है। स्मूथ होता तो ऑपोजिशन पार्लियामेंट में लोग वॉकआउट ना करते, इतना भारी ऑपोजिशन ना होता इसके अगेंस्ट। तो देखिए क्या ऑपोजिशन क्या क्या हो सकते हैं या फिर क्या क्या चैलेंजेस आ सकते हैं इसको पूरा करने में। सबसे सबसे पहला, आप सभी को पता है हम इतनी बड़ी कंट्री है, हमारे यहाँ पर इतने ज्यादा रिलीजन के लोग रहते हैं, तो किसी ना किसी का किसी तरीके का कोई सेंटिमेंट हर्ट हो तो ये सारी चीजें भी आ सकती हैं। और आपको पता है जो एक रिलीजियस आप बोल सकते हो टेम्परेचर हमारे देश का हमेशा बहुत अच्छा नहीं रहता है, तो इसको लागू करने में बहुत सारी दिक्कतें हमें आ सकती हैं। उसके साथ साथ पॉलिटिकल विल के बारे में भी अभी हम श्योर नहीं है कि जितने भी पॉलिटिकल लीडर्स हैं वो कितना ज्यादा इस चीज को लेकर बहुत ज्यादा स्ट्रांगली फील करते हैं कि ये हमें लानी है। पॉलिटिकल विल देखिए किसी भी प्रोजेक्ट को, किसी भी इनिशिएटिव को लागू करने में, इंप्लीमेंट करने में, एग्जीक्यूट करने में बहुत बहुत जरूरी होता है। अब एक और बात कर लेते हैं मिस इन्फॉर्मेशन। देखिए बहुत सारा, बहुत सारे लोगों को यूसीसी के बारे में मिस इन्फॉर्मेशन है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं बताती हूँ, यूसीसी के बारे में बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं कि ये कोड आने की वजह से या यूनिफॉर्मिटी आने की वजह से माइनॉरिटी जो कम्युनिटीज हैं उनको दबा दिया जाएगा मेजॉरिटी के द्वारा। तो ऐसी कुछ मिस इन्फॉर्मेशन है जिसकी अवेयरनेस, जिसकी एजुकेशनल अवेयरनेस लोगों में जानी बेहद जरूरी है। चलिए एक और चीज जान लेते हैं। आपको पता है कि आ, इससे पहले भी ऐसे लॉ आए हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपको बताया कि विमेन के अगेंस्ट जो है वो भेदभाव है, डिस्क्रिमिनेशन होता है, स्पेशली ऐसे, ऐसी जगहों पर जहां पर, जहां पर धर्म के आधार पर जो लॉज बनाए गए हैं। इससे पहले भी इस चीज को सही करने के लिए एक हमारे पास एक्ट आया था जिसको हम बोलते हैं हिंदू इनहेरिटेंस एक्ट, जिसके तहत क्या हुआ था कि अब जो विमेन है, जो फीमेल है, वो भी अपने जो भी उनके फादर होते हैं उनकी प्रॉपर्टी में उनका भी हिस्सा होगा। हालांकि अभी तक भी ये हमारे देश में एक टबू है, इस चीज को अभी भी नहीं माना गया है, ये चीज अभी भी अच्छे से लागू नहीं हुई है। तो ये एक क्वेश्चन मार्क हो जाता है कि जी जो पहले लॉज आ चुके हैं, जो पहले चीजें ऑलरेडी इंप्लीमेंट हो चुकी हैं, वो आज तक हमें ग्राउंड लेवल पे नहीं दिख रही। अगर यूसीसी आ भी जाता है तो ये एक बहुत ही दिलचस्प बात होगी ये देखना कि किस तरीके से लोग इसको एक्सेप्ट करते हैं। तो ये एक्सेप्टेंस वाला एक बहुत बड़ा मुद्दा है जो आगे, आगे आने वाले समय में ही हमें पता चलेगा। I hope इसका जो पूरा जितने भी एंगल्स डिस्कस हो सकते थे मैंने वो सारे किए। I hope आपको यूसीसी का पूरा मतलब, क्या चैलेंजेस है, क्या हिस्ट्री है, क्या मतलब है, क्या कुछ होने वाला है, ये सब समझ आया होगा। अभी ये बिल वाली स्टेज में है, अभी ये एक्ट नहीं बना है। जब दोनों संसद, जब दोनों हाउस ऑफ पार्लियामेंट, लोकसभा, राज्यसभा से पास होगा, प्रेसिडेंट साहब इसको एसेंट देंगे, तब जाके ये एक्ट बनेगा। जब ये एक्ट बनेगा, अगर इसमें कोई चेंजेस आते हैं या किस तरीके से क्या एग्जैक्टली प्रोविजंस इसके होने वाले हैं, ये सब मैं आपको अपडेट करती रहूंगी अपने आगे के जो भी, जब भी ये अपडेट होते रहे, होता रहेगा, मैं भी आपको अपडेट करती रहूंगी। आज के लिए इतना ही। जाते जाते मैं आपको एक बात बताना चाहती हूं, आप सभी को पता होगा रोज सुबह सात बजे मैं आपके साथ लाइव जुड़ती हूं द बिगर पिक्चर में Adda247 रेगुलेटरी बॉडीज चैनल पर। तो यहां पर मैं आपको Current Affairs कवर करवाती हूं, जितने भी कंपेरेटिव एग्जाम्स हैं सबके Current Affairs यहां पर कवर करवाती हूं मैं आपको। एक घंटा हम लाइव रहते हैं सात से आठ बजे। सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हो गए आपके, जितने भी आपके Current Affairs हैं जो एक्सपेक्टेड हैं आने वाले एग्जाम्स में, कोई भी एग्जाम के लिए आप तैयारी कर रहे हो, और फैक्ट्स के साथ साथ जितने भी कॉन्सेप्ट्स उनसे रिलेटेड हैं, जितनी भी स्टोरीज उनसे रिलेटेड हैं, जितने भी रीजंस किसी भी टॉपिक के पीछे रिलेटेड हैं, सारे एंगल्स में हर तरीके का एंगल इस लेक्चर में डिस्कस करने की कोशिश क-, अ, कोशिश करती हूँ, राइट। तो, अ, मैं आप सभी से, जितने भी नए स्टूडेंट्स मुझे देख रहे हैं, मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगी कि आप मेरे साथ सुबह सात बजे लाइव जुड़े द बिगर पिक्चर में, एंड I am sure आपके Current Affairs की प्रिपरेशन यहां से बेहतर कहीं भी नहीं हो सकती। यहां आपको पीडीएफ्स भी प्रोवाइड होती हैं यूट्यूब पर ही, right. So I can expect, I am hoping कि आप सभी मुझे कल सुबह सात बजे मिलेंगे। आज के लिए इतना ही, कल हम फिर से मिलते हैं कुछ और बर्निंग इश्यूज के साथ। Till then, stay tuned. Thank you so much.